हेलो फ्रेंड्स, राम राम, जय श्री कृष्ण। आप सब कैसे हो? आशा करते हो सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और मैं तो बहुत बढ़िया हूँ। अभी मैं जिस पे रिएक्शन दूंगी फ्रेंड वो है China India Conflict, यानी ये जो चाइना India का जो भी विवाद चल रहा है ना, अच्छा वो मतलब खान सर ने अपने हिसाब से समझाया है और ये समझना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड। एवरी इंडियन को ये समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें बहुत हम लोग कंफ्यूज है, कंफ्यूज है या हमको किया जा रहा है वो नहीं पता है, लेकिन ये समझना बहुत ज़रूरी है ये जो चाइना कर रहा है फ्रेंड्स। तो आइए पहले देख लेते हैं वीडियो, उसके बाद हम बात करेंगे। मेरा रिएक्शन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर करना फ्रेंड्स। तो आइए आइए पहले देख लेते हैं वीडियो स्टार्ट।
एक इतिहास रहा है कि वो एक कम्युनिस्ट कंट्री है और अपने देश के अंदर हो रहे विद्रोहों को दबाने के लिए अपनी जनता को मीडिया से दूर रखता है और विदेशी आक्रमण या किसी छोटे मोटे लड़ाई का सहारा लेता है ताकि वहाँ की देश इसे भूल सके।
हाँ।
ऐसे ही उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। 1960 में माओ के खिलाफ वहाँ आंतरिक विद्रोह की संभावना हो रही थी।
हम्म हम्म।
माओ ने इसका फायदा उठाते हुए बासठ की लड़ाई थोप दी भारत के ऊपर और अक्साई चीन का एरिया कब्जा कर लिया। उसी समय इसने ताइवान के इसे क्या नाम है अरुणाचल प्रदेश को अपना दक्षिणी तिब्बत कहता था।
हाँ।
ऐसा नेहरू के समय हुआ था। अभी यहाँ पर शी जिनपिंग, शी जिनपिंग जो है इसके समय भी बहुत तेजी से विरोध हो रहा है। चाइना में शी जिनपिंग के खिलाफ बहुत तेजी से बगावत हो रही है। इसने भी वही सहारा लिया जनता का ध्यान भटकाने के लिए, इसने भी भारत से लड़ाई थोपने के लिए कई बार अक्सर उत्साह वाले काम किए हैं। अभी हाल में इसने तवांग में घुस गया।
हम्म
अरुणाचल प्रदेश का जगह है तवांग घाटी। तवांग में जहाँ बोमडीला दर्रा भी है, तवांग जिला में है, वहां पे चाइनीज सैनिक ऊपर आने लगे भारतीय पोस्ट पर। भारतीय सैनिकों ने ले डंडा मार के कपार फाड़ दिया सब चाइनीज सबका। एक भी भारतीय को किसी भी तरह की गंभीर चोट नहीं आई है, ना ही कोई भारतीय सैनिक शहीद हुआ है। ये हमारे रक्षा मंत्री का खुद का संसद में दिया हुआ स्टेटमेंट था। और वहीं चाइनीज मीडिया इस पर एकदम चुप है।
हम्म।
जब चाइनीज पिटाते हैं सब ना तो एकदम चुप हो जाते हैं सर। आपको याद होगा जो जून 2020 पिटाया था, छह महीना बाद बोला था कि हाँ हम लोग पिटा गए।
चुप हो जाता है।
वो सब इतनी इतनी होता है, ऐसा आके भांज रहा था सब, मार यहाँ पे लाठी लाठी का पार फाड़ दिया सब चाइनीज सबका। चाइना वहां से भाग निकला और अभी चाइना कुछ नहीं बोल रहा है। अपनी जनता का ध्यान भटकाने के लिए ये कभी ताइवान के ऊपर अटैक करता है, कभी ये भारत की ओर। अभी इसके जो फाइटर जहाज थे सब वो कई कई बार उत्तराखंड के पास में मंडराने लगे सब। उत्तराखंड के पास मंडराने के भी कई रीजन है।
अच्छा।
उत्तराखंड में अभी भारत और अमेरिका की सेना यहाँ बहुत करीब नंदा देवी पर्वत के पास आकर चाइना के पास युद्ध अभ्यास की, इसीलिए वो अपने ड्रोन जहाज ड्रोन को और उसने सबसे बड़ा जो बमवर्षक जहाज बना है एस ट्वेंटी एस ट्वेंटी, ये बमवर्षक जहाजों को भारत के सीमा के पास उड़ाते रहता है। तो भारतीय सेना भी अपनी वायु से एयरफोर्स को तुरंत एक्टिवेट कर देती है और वायु एयरफोर्स भी ऊपर से जाके वार्निंग देने लगती है और कि अगर इधर की ओर आओगे तो तुम्हारा भी इलाज कर दिया जाएगा बढ़िया से। चाइना को पता चल गया है कि भारत की अब विदेश नीति जो है काफी एग्रेसिव हो गई और ये होना भी चाहिए। हमें अपने दुश्मनों को पहचानने में क्षणिक भी देर नहीं करनी चाहिए।
हम्म हम्म हम्म।
एयर इंडियन एयरफोर्स अब काफी तेजी से चाइना का मुकाबला करने लगती है।
नहीं करनी चाहिए।
चाइना के साथ समस्या ये है कि यहाँ पे तिब्बत है। तिब्बत का पठार इतना ऊंचा है कि यहाँ पे कितना भी बेहतरीन जहाज दे दीजिए, कितना भी बेहतरीन जहाज, वो अपने फुल कैपेसिटी से नहीं उड़ सकता है, क्योंकि तिब्बत के ऊपर ऑक्सीजन की मात्रा बहुत कम होती है और किसी भी जहाज हो गया उसमें ईंधन जलने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत ज़्यादा होती है।
हाँ।
तो यहाँ कितना भी बढ़िया जहाज रहेगा यहाँ से यहाँ आने में अपनी पूरी पावर नहीं लगा सकता है, जबकि भारत का जहाज तो इधर ही रखा हुआ है यहाँ पर, इसके लिए ज़्यादा उधर नहीं है, इसी को ज़्यादा दिक्कत आता है। आपको पता होगा तिब्बत और हिमालय के ऊपर से कोई कमर्शियल जहाज जाते भी नहीं है सब यहाँ पे। तो इंडियन एयरफोर्स काफी एग्रेसिव में इसमें आगे बढ़ रही है, लेकिन चाइना इसे अन्य जगहों से घेरना चाह रहा है, पाकिस्तान के सहारे घेरना चाह रहा है, इधर मलक्का के सहारे, इधर तंजानिया के सहारे, तंजानिया के साथ इधर से मलक्का को इधर से, और ऐसे चारों ओर से चाइना भारत को घेरना चाह रहा है।
हाँ।
हालांकि भारत भी इससे अब काउंटर अटैक के मूड में आ गया है। भारत अपने वायुसेना की ताकत को लगातार बढ़ा रहा है, एयर बेसेस को भारत बढ़ाया जा रहा है। अभी गुजरात में दीसा एयरबेस का शिलान्यास किया गया। यह एयरबेस बहुत जरूरी था। दीसा एयरबेस कहाँ है उससे पहले आपको पाकिस्तान के एयरबेस का आइडिया होना चाहिए। पाकिस्तान का इधर का एरिया है बलूचिस्तान, इधर उसके दुश्मन कम है, है अफगानिस्तान है तो उसमें अफगानिस्तान के पास कोई उतना टेक्नोलॉजी ही नहीं है, और उसका ज़्यादातर एयरबेस अगर आप देखेंगे तो ये भारत की ओर मिलेगा। ये उसने पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है, पीओके पे कब्जा कर लिया है यहाँ पे। अब यहाँ अगर आप ध्यान देंगे तो ये चाइन पाकिस्तान के बहुत सारे एयरबेस है, जिसमें एक तो यहाँ शाहबाज एयरबेस इसका बहुत प्रसिद्ध है, यहाँ एफ सिक्सटीन जहाजें रहती हैं, शाहबाज एयरबेस, सुकूर एयरबेस, यहाँ पर मीरपुर एयरबेस, मीरपुर एयरबेस, ये तीन एयरबेस पाकिस्तान के बहुत ही फ्रंट लाइन की एयरबेस है भारत को आगे की ओर काउंटर करने के लिए। और एक कश्मीर के पास में आया स्कार्दू एयरबेस, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हो भैया स्कार्दू एयरबेस कहाँ, पीओके में ही है स्कार्दू। तो कुछ जगह जो है ना करंट में जब फेमस हो जाते हैं तो उससे कुछ कुछ क्वेश्चन पूछता है, इसलिए याद रखना है। तो यहाँ मीरपुर एयरबेस, सुकूर एयरबेस और यहाँ शाहबाज एयरबेस, यहाँ पर इन एयरबेस से भारत में अंदर तक हमला किया जा सकता था। इसको काउंटर करने के लिए जोधपुर में फलोड़ी एयरबेस था, गुजरात के कच्छ में नलिया एयरबेस था, तो ये यहाँ से इसे काउंटर किया जा सकता था, इसे काउंटर किया जा सकता था। लेकिन अभी पीएम मोदी ने यहाँ पर एक दीसा एयरबेस का उद्घाटन किया। दीसा एयरबेस जो है अब यहाँ से और अंदर तक काउंटर अटैक किया जा सकता है। तो ये एयरबेस भारत के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि हमको हर तरह से काउंटर अटैक के लिए रेडी रहना है, क्योंकि चाइना लगातार पाकिस्तान को सपोर्ट करते जा रहा है।
अच्छा।
तो ये एयर एयरबेस ज़रूरी है। भारत अब अपने जितने भी एयरबेस हैं, उसको, उसमें जो जहाज़ों को रखने के लिए बंकर है, उसे अब नए मॉडल से अपग्रेड कर रहा है। उसका नाम है next generation hardened aircraft shelter. ये इतने मज़बूत होते हैं कि रनवे के बाद जहाज़ को अगर इसमें ले आ देते हैं तो इसके ऊपर हज़ार किलो का भी बम गिरा दिया जाता है ना, इसको कोई असर नहीं होता है। इसकी टेस्टिंग हो चुकी है। देखिए, ये जहाज़ इसी के अंदर था, ये जहाज़ इसके अंदर था, इसको रख के तोड़ा है सब, ये ऊपर वाला ब्लास्ट हो गया है, जहाज़ चुपचाप निकल के चला गया।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये भारत इसको बहुत तेज़ी से अपने हर एक एयरबेस में इसको ला रहा है ताकि जहाज़ जो है एयरबेस पे भी सेफ़ रह सके, ताकि युद्ध की स्थिति में काउंटर अटैक किया जा सके। भारत इसको बहुत भली भांति से समझ गया है कि अब हम लोगों को एग्रेसिवली आगे बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि चाइना लगातार हमें घेरते आ रहा है। इसलिए भारत ने अपने यहाँ, ये तो हो गया अफ़गानिस्तान अफ़गानिस्तान के लोगों को भारत से बहुत लगाव रहता है। तो भारत, अफ़गानिस्तान भारत में रिलेशन अच्छा है, लेकिन पीओके कब्जा करने की वजह से डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। यहाँ पर है आपका तजाकिस्तान। ये तजा, ताजिकिस्तान जो जगह है, यहाँ पर भारत दो ठो एयरबेस ले रखा है। यहाँ से हम चाइना के लिए भी काउंटर अटैक कर सकते हैं, यहाँ से पाकिस्तान के डीप एरिया में भी काउंटर अटैक कर सकते हैं। दो दो एयरबेस है यहाँ पर, एक का नाम है ऐनी एयरबेस और एक का नाम है फारखोर एयरबेस। तो ये दोनों एयरबेस ताजिकिस्तान में, फारखोर और ऐनी एयरबेस, इससे हम लोग चाइना के एरिया में काउंटर अटैक और पाकिस्तान में कर सकते हैं। ये सबसे ज़्यादा काम कब करेगा? चाइना यहाँ पे सड़क बना रहा है CPEC, China Pakistan economic corridor. इसको इधर से तो अटैक करता ही हो सकता है, इस एयरबेस के थ्रू यहाँ से भी अटैक किया जा सकता है। इसलिए भारत को अब रेडी रहना है, क्योंकि चाइना में अगर ज़्यादा विवाद होगा तो पक्का किसी ना किसी से उलझेगा, तो वो उधर या तो उलझेगा ताइवान ताइवान से, नहीं तो इधर उलझेगा भारत से। इसलिए सतर्क रहना है। हम लोग के लिए भी एक तरह का ये लिटमस टेस्ट है। हालाँकि भारत बहुत तेजी से अपने कदम आगे बढ़ा रहा है, लेकिन चाइना का सोच क्या है, वो सिल्क रूट के माध्यम से भारत को घेरना चाह रहा है। लेकिन चाइना की टेंशन क्या है, वो मलक्का के पास से यहाँ से भारत को, ये उसके लिए सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि मलक्का के पास भारत बहुत स्ट्रांग है। यहाँ पर हमारा अंडमान निकोबार है, ये अंडमान निकोबार में हमारी तीनों सेना रहती है, थल सेना, वायुसेना, नौसेना। साथ ही यहाँ नीचे में कोकोस आइलैंड है, कोकोस आइलैंड। चाइना यहाँ से या तो मलक्का से होके निकलेगा या तो सुंडा से होके निकलेगा। अगर मलक्का से होके निकलेगा तो अंडमान निकोबार में कुछ आएगा, और अगर सुंडा से होके निकलेगा तो कोकोस में कुछ आएगा। देखिए कोकोस आइलैंड हमारा, कोको अलग है, कोको आइलैंड म्यांमार के पास है, हम ही लोग का था, नेहरू ने गिफ्ट दे दिया यहाँ पे। ये कोकोस आइलैंड जो है ये ऑस्ट्रेलिया का है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया से हम लोगों ने समझौता कर रखा है कि एक दूसरे के बेस का इस्तेमाल करने के लिए, तो इसका इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं यहाँ से काउंटर करने के लिए।
अच्छा।
इसलिए चाइना को पता है कि इस एरिया में हम कुछ नहीं कर सकते हैं, इसलिए चाइना मलक्का को अपने डेलिमा दुविधा समझता है, मलक्का डेलिमा। इसलिए वो डायरेक्ट इस एरिया से समुंदर से घूम के नहीं आना चाहता है, वो डायरेक्ट सड़क के माध्यम से अपने सामान को यहाँ लाता है और इस रास्ते से निकल जाता है। यहाँ पे उसने बहुत बड़ी सड़क बना रखी है, इस सड़क के चारों ओर फैक्ट्री, पेट्रोल पंप, हॉस्पिटल्स अलग अलग चीज़ों को खोल रखा है। इसका नाम है सीपीईसी। सीपीईसी को काउंटर करना भी बहुत जरूरी है, जो ग्वादर पोर्ट से जुड़ता है।
सीपीसी
यहाँ पर सीपीईसी के लिए यहाँ पर हमको एनी एयरबेस और फारखोर एयरबेस यहाँ से काउंटर कर देंगे और यहाँ ईरान का चाबहार बंदरगाह हम इसे काउंटर करके आइसोलेट कर सकते हैं। इसलिए रेडी रहने के लिए ज़रूरी है। हालांकि भारत के पास इसके अलावा भी बहुत सारी संभावना है। यहाँ पर चाइना इतना तेजी से एक्सपांड किया कि अफ्रीका का देश है जिबूती, जिबूती में इसने अपना एक सैन्य अड्डा ले लिया। अब जिबूती समुद्र का इतना पतला रास्ता है कि अगर यहाँ स्वेज नहर से कोई भी जहाज यूरोप से आएगी तो उसे जिबूती से जाना ही पड़ेगा, और जिबूती पे उसने एक भाड़े पे सैन्य अड्डा ले लिया यहाँ पे। लेकिन अच्छी बात यह है कि जहाँ इसने सैन्य अड्डा लिया है वहाँ से थोड़ी ही दूरी पर फ्रांस का भी सैन्य अड्डा है, और हमारा और फ्रांस का समझौता है कि हम एक दूसरे के सैन्य अड्डे का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ ही पैसा दे के सैन्य अड्डा ले रहा है भारत, वहाँ ऐसे ही पहुँच सकता है।
हम्म।
इसके अलावा जरूरी है भारत सरकार को कि यहाँ पे यमन में अभी अशांति फैली हुई है। यमन का यह सोकोत्रा आइलैंड भारत के लिए एक वरदान साबित होगा, क्योंकि अगर हमारा सोकोत्रा आइलैंड पर अब अगर प्रेजेंस बन गया तो यहाँ से हम ग्वादर बंदरगाह को काउंटर कर सकते हैं, यहाँ से हम जिबूती को काउंटर कर सकते हैं, और यहाँ से हमारी सप्लाई लाइन को भी कोई नहीं रोक सकता है। लेकिन अभी यमन के जीबू सोकोत्रा आइलैंड पर किसी का ध्यान नहीं गया है। यहाँ पे करना चाहिए, सरकार को आगे बढ़ना चाहिए। चाइना ने इतना ज़्यादा मात्रा में लोन दे रखा है अफ्रीकी देशों को कि उन्हें अपने कर्ज के जाल में फंसा लिया, और इस जाल में फंसाया बढ़िया से तंजानिया को। तंजानिया जो है इसका एक जंजीबार द्वीप है जो दुनिया में सबसे ज़्यादा लौंग के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तंजानिया के सभी समुद्री तटों को चाइना मांग रहा है कि हमको दे दो लीज पे, ये सारे समुद्र तट पे हम अपने बंदरगाह बनाएंगे। और आपको पता है कि चाइना अगर बंदरगाह बना दिया तो वहाँ अपनी पनडुब्बी नौसेना की जहाज़ों को लाएगा। हम लोगों की लाख कोशिशों के बावजूद चाइना का जहाज यहाँ पर अपना लंगर डाल ही दिया। इसलिए इसे काउंटर करने के लिए भी भारत के पास कई सारे द्वीप हैं। सेशल्स का द्वीप एजम्पशन आइलैंड जिस पर भारत अपना मतलब बेस बनाने वाला है, सेशल्स में यहाँ पर है। मॉरिशस में एगलीगा द्वीप है। ये दोनों द्वीप यहाँ से काउंटर अटैक के लिए यहाँ पर अवेलेबल हो सकते हैं। तो कहने का सेंस ये है कि भारत को पहले से अब रेडी रहना चाहिए, क्योंकि चाइना में जहां उथल पुथल होगा तो शी जिनपिंग अपने देश की जनता का ध्यान अपने ओर से हटाने के लिए वो कि या तो ताइवान की ओर हमला करेगा या तो फिर भारत की ओर। हालांकि भारत की ओर करेगा नहीं, अब उसको पता है कि बासठ नहीं रह गया, यहाँ पे आदमी दौड़ा के मारेगा उसको। हालांकि युद्ध में अब अगर देखेंगे तो वर्तमान परिदृश्य में कई सारी चीजें चेंज हो गए हैं। यूक्रेन युद्ध में ड्रोन ने पूरी तरह से कंप्लीट सिनेरियो को ही चेंज कर दिया। तुर्की जैसा देश ड्रोन के मामले में, ईरान जैसे देश ड्रोन के मामले में बहुत तेजी से आगे बढ़े हैं। तुर्की का कौन सा ड्रोन यूक्रेन में तबाही मचाया और रूस जैसे शक्तिशाली देश को ईरान से क्यों ड्रोन मंगाने पड़े, इसे भी हम लोग समझेंगे। उससे पहले आप लोग को सूचना भाई यूपीएससी वाले बैचों के लिए, देखिए बहुत सारे लड़के आप लोगों को हम
हाँ फ्रेंड्स, तो ये जो वीडियो था, वीडियो बहुत अच्छा था, लेकिन जो मैं समझ रही थी वो इन्फॉर्मेशन इनके अंदर नहीं है। आ, क्योंकि अभी जो ये तमांग तमांग बोले ना, तमांग में जो हुआ है, एक वीडियो जारी किया था, वो भी ऑफिशियली वीडियो, ऑफिशियल अकाउंट से वीडियो जारी किया था, सरकार ने ही किया था कि चाइना के सैनिक और हमारे सैनिक आमने सामने आ गए थे। यानी हमारी तरफ से ये बयान भी आया है कि वो आगे आ गए थे और हमने उसको खसेड़ दिया उनके इलाके में फ्रेंड्स, और काफ़ी हम लोगों ने मारा भी है उनको, उनको चोटें भी आई है। लेकिन हमारे लिए खुशी की ये बात है कि हमारे सैनिकों को कोई चोट नहीं आई है। ओ तो अब जो अब हमारे जो इस हिसाब से लगती है ना फ्रेंड्स कि सरकार की जो नीति है ना, अभी आकर्षक नीति में वो है, पहले जैसे नहीं है। देखेंगे देखेंगे, पहले ये होता था, वो देखेंगे देखेंगे, उसमें ही उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई हो गई थी। और अब आ, और चाइना को भी अभी अब ये समझ में आ गया है, क्योंकि आक्रामक जो हमारी भारत की जो अभी नीति है वो चाइना को भी समझ में आ रही है और उन्होंने वो देख भी लिया कि जब गलवान वैली में हुआ था फ्रेंड्स, गलवान वैली में मुंह तोड़ जवाब दिए दिए थे हमारे आर्मी फ्रेंड्स चाइनीज को, चाइनीज आर्मी को फ्रेंड्स। तो उनको ये समझ में आ गया है कि अब जो हम जो ये दो दो कदम बढ़ के आगे जाएंगे, अब भारत तो ये मतलब टॉलरेट करने वाला अब नहीं है फ्रेंड्स। तो ये एक बहुत अच्छा है। रही बात इस वीडियो की, तो ये वीडियो में बेसिकली यही जानकारी है कि जहाँ जहाँ अगर भगवान न करे कि युद्ध हो, क्योंकि युद्ध किसी को भी फ्रेंड्स दोनों देश को बर्बाद करेगा, भारत का हमारे देश को भी करेगा ही करेगा, चाइना को भी करेगा करेगा ही करेगा फ्रेंड्स। तो युद्ध नहीं हो, लेकिन ये लोग क्या है ना, मेंटली युद्ध जो लड़ते हैं ना, मेंटली ही प्रिपेयर हमको रहना जरूरी है। और मेंटली जो ये लोग हमारे सामने युद्ध लड़ रहे हैं तो उनको उसी की भाषा में अभी जवाब दिए भी जा रहे हैं, तो ये बहुत अच्छा है। और जहाँ जहाँ अगर चाइना आगे बढ़ता है उधर से हम उनको कितना अटैक कर सकते हैं, उनके बारे में ये वीडियो था। और दूसरी बात, एक चाइना की ये भी रणनीति है फ्रेंड्स, क्योंकि जो चाइना है ना वो एशिया का बॉस बनना चाहता है, जो किसी से छुपा नहीं है, और उनकी राह में एक ही दिक्कत है, वो है भारत। क्योंकि भारत के रहते तो वो कभी आगे एशिया का बॉस नहीं बन सकता। हालांकि हमारी पॉपुलेशन में इतना दम है कि हम लोग चाहे तो हम ज़रूर मतलब आगे आ सकते हैं फ्रेंड्स। तो वही उनको हमारी तरक्की से दिक्कत हो रही है फ्रेंड्स, और इसीलिए वो हमको घेर रहा है भारत को। और ज़्यादातर उनकी रणनीति यही रहती है कि सबको वो उधार, उधारी देता है, <laughs> उधारी हम लोग बोलेंगे, कर्ज देता है, और उसी कर्ज में उनको दबा देता है, फिर कर्ज के बदले ज़मीनें लेता है और बेसिकली अपने अंडर ले लेता है उस देश को। पाकिस्तान को तो हम जानते ही है फ्रेंड्स, उनको पाकिस्तान पे वो क्यों मेहरबान है हम लोगों को घेरने के लिए। और पाकिस्तान से उनको पता है कि पाकिस्तान से तो उनको कुछ मिलना है ही नहीं, पाकिस्तान के पास कुछ देने लायक है ही नहीं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ वो हमको घेरने के लिए, India को घेरने के लिए वो काम आ सकता है। श्रीलंका की हालत तो हमने देख ही ली अभी, बांग्लादेश भी इनके कर्ज के नीचे है फ्रेंड्स, और मतलब वो नेपाल को भी भड़का रहा है फ्रेंड्स ये। और दूसरी बात ये इनकी, इनकी कूटनीति आगे देखो कितनी, क्योंकि हमारा फ्रेंड रशिया है फ्रेंड्स, तो वो उनको भी काफ़ी एक हिसाब से बोलेंगे तो रशिया की भी काफ़ी चमचागिरी करने लगा है अभी ये, ये वो इसीलिए कि उसको किसी भी हिसाब से जो भारत की तरक्की है वो रोकनी है, और भारत को उसको बार-बार इसलिए आंख दिखाता है वो, क्योंकि उनके राह में अगर रोड़ा है तो सिर्फ भारत ही है फ्रेंड्स। तो ये वीडियो बेसिकली इसी हिसाब से मेरे को लगा फ्रेंड्स। तो ये वीडियो बहुत बहुत अच्छा था, अच्छी जानकारी थी इसमें। और आपको मेरा रिएक्शन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब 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 जरूर करें फ्रेंड्स। तो मिलते हैं फिर ऐसे ही किसी जानकारी वाली वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।